हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। स्वागत है सबका इन्फोबेयर चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका बेयर। स्वागत कर रहा हूं दोस्तों सबका। आज बात करने जैसी कोई बात ही नहीं है दोस्तों। आप जानते हो आज मार्केट की हालत क्या थी। लगभग 1900 पॉइंट से गिरा है sensex. इतना ज्यादा कभी मार्केट नहीं गिरा था दोस्तों। हमने पिछले टाइम में एक दो गिरावट देखी हुई है, हल्के सा करेक्शन भी देखा हुआ है, पर आज जो मार्केट में हो रहा था वो किसी के कंट्रोल में नहीं था। आप अगर अभी भी काफी बड़े लेवल पर हर एक स्टॉक में फंसे हुए हो तो आज का जो मार्केट का सिनेरियो था, I hope यहां से आपने कुछ ना कुछ सीख जो है वो जरूर ले ली होगी दोस्तों। जिस तरह से मार्केट आज बिहेव कर रहा था, इस पे इंटरनल कम और एक्सटर्नल फैक्टर जो है काफी ज्यादा काम कर रहे थे। यानी जिसे हम माइक्रो कॉन्सेप्ट से लेकर के मैक्रो कॉन्सेप्ट की बात करते हैं, तब जाकर ये पूरा सिनेरियो जो है दोस्तों वो समझ में आता है। तो अब इस चीज को किस तरह से समझेंगे वो आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, पहली बार आए हो या अभी तक Subscribe ही नहीं किया हुआ है, तो मार्केट को समझने के लिए, अच्छे स्टॉक जानने के लिए, मार्केट में अपडेटेड न्यूज जानने के लिए, प्रेफरेबल स्टॉक्स, चाहे वो स्विंग के हो, चाहे वो लॉन्ग टर्म हो, शॉर्ट टर्म हो, मिड टर्म हो, ऐसे सारे स्टॉक्स आपको यहाँ पर मिल सकते हैं। उसके लिए आपको हमारे चैनल को Subscribe करना होगा और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना होगा। साथ ही साथ में दोस्तों आपको जो है हमारे Telegram चैनल से अगर जुड़ना है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे करके रखा हुआ है, आप कभी भी जुड़ सकते हैं। अगर आप लिंक से नहीं जुड़ पाते हो तो आप Telegram पर जाकर इन्फोबेयर करके सर्च कर लीजिएगा, वहां पे जो है आपको हमारा नाम मिल जाएगा, हमारा जो चैनल है वो मिल जाएगा, आपको बस वहां से कनेक्ट होना है। अब बात को आगे बढ़ाते हैं दोस्तों, बात करते हैं आज के मार्केट में जो ब्लड बात हुआ उसके बारे में। देखिए दोस्तों, वॉरेन बफेट सर का एक कहना है कि जब भी पूरी तरह मार्केट में रेड हो तो आपको करनी है खरीदारी। बट क्या वो स्टेटमेंट जो है वो आज लागू होता है? क्योंकि सिक्के के दूसरी बाजू में यह भी कहा जाता है कि फॉलिंग नाइफ को कभी भी पकड़ना नहीं चाहिए। तो आज क्या हो रहा था मार्केट में, मैं और मैं मेरे जो भी बिलव्ड वंस है वो आज मार्केट में पूरी तरह से बाहर थे। आज किसी ने भी कोई भी खरीदारी नहीं की, ना ही खरीदारी करने में सोचा। फॉलिंग नाइफ को कभी भी नहीं पकड़ना चाहिए दोस्तों, फंस जाते हैं, बहुत बुरा फंस जाते हैं और वहां से रिकवर होने में बहुत टाइम लगता है, खास करके जब मार्केट दस परसेंट गिर जाता है तो उसे वापस चढ़ने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है, क्योंकि उस टाइम पे उसकी रिकवरी दो गुना, तीन गुना, चार गुना, दस गुना भी हो सकती है। उसे बढ़ने में टाइम भी उतना लगेगा और साथ ही साथ में उतना टाइम आपका पैसा ब्लॉक भी रहेगा। कब करनी है खरीदारी? जब स्टॉक गिरेगा, रुकेगा, एक दो ग्रीन कैंडल लगा देगा, उसके बाद में आप खरीदारी के बारे में सोच सकते हो। तो अब क्या था, कौन है जिम्मेदार आज के ब्लड बाथ का, उसके ऊपर एक थोड़ी सी नजर हम लोग मार लेते हैं। दिखाना चाहूंगा सबसे बड़ा कारण दोस्तों आज के ब्लड बाथ का जो था वो कौन सा था। ओ, ये फोटो शायद आपने देखी होगी, बट ये आज के ब्लड बाथ का कारण नहीं है दोस्तों। जो कपाट एक एक रीजन से बात करते हैं दोस्तों, देखिएगा लगभग 2000 पॉइंट से आज मार्केट गिरा था, जो लगभग 3.80% निकल करके आता है। मार्केट लगभग 49,099.99% रुपीस पे जो है वो क्लोज हुआ, नंबर पे क्लोज हुआ। आज अगर हम लोग सोचे इन्वेस्टर जो है, खास करके इक्विटी इन्वेस्टर्स, उन्होंने लगभग 5.4 लाख करोड़ मार्केट में गवा दिए दोस्तों। और ओवरऑल मार्केट की अगर बात करें तो बीएसई की सारी कंपनीज मिला के 200.8 लाख करोड़ का आज मार्केट का नुकसान हुआ है दोस्तों। आप अंदाजा लगा सकते हो कितना बड़ा नंबर है, कितनी बड़ी फिगर है। sensex में फॉल आया दोस्तों, 50 के आसपास sensex था और उसके बाद में ग्लोबल सेल ऑफ शुरू हुआ। दोस्तों मैं इंडिया की बात नहीं कर रहा हूं, मैं ग्लोबल सेल ऑफ की बात कर रहा हूं। पूरे जो भी कंट्रीज के मार्केट्स है, चाहे वो इंडिया हो या एशियन मार्केट्स हो, यूरोपियन मार्केट्स हो, सारे मार्केट्स में आज बहुत बड़ा सेल ऑफ देखने को मिला है। इसके पीछे का रीजन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, बट मैं सिंप्लीफाई करने की कोशिश यहां पे करने जा रहा हूं। मैंने कहा था वीडियो के शुरुआत में ही, मैंने कहा था कि यहां पर माइक्रो नहीं बट मैक्रो फैक्टर, यहां पे इंटरनल नहीं बट एक्सटर्नल फैक्टर जो है वो काफी ज्यादा मैटर करते हैं। आपने सुना होगा दोस्तों, इक्विटी मार्केट है, कमोडिटी मार्केट है, वैसे ही बॉन्ड का भी एक अपना एक चीज, बॉन्ड का भी एक बहुत बड़ा मार्केट है, जहां पर काफी ज्यादा यानी इक्विटी मार्केट के कंपैरिजन में बॉन्ड मार्केट बहुत ज्यादा बड़ा है दोस्तों। बॉन्ड मार्केट में अगर कोई भी हलचल होती है तो उसका इफेक्ट जो है बिल्कुल इक्विटी मार्केट पर दिखाई देता है, और आज बिल्कुल वैसे ही कुछ देखने को मिला था। यूएस में यूएस में पिछले 10 साल से जो बॉन्ड यील्ड थी उसमें 1.614% का हाई दिखाई दिया, यानी यहां पर बॉन्ड पर देने वाले इंटरेस्ट है उसे बढ़ाया जाने की बात हो रही है। अगर यह इंटरेस्ट बढ़ाया जाता है तो क्या होगा? अगर यह इंटरेस्ट बढ़ाया जाता है तो डेफिनेटली जो लोग इक्विटी में ट्रेड करते हैं वो अपना पैसा निकाल के बॉन्ड में इन्वेस्ट करेंगे। ये पहली बात। दूसरी बात, यूएस गवर्नमेंट की तरफ से दूसरी एक चीज देखने को मतलब सामने आई है, वो है वो अपना फेडरल रिजर्व जो है वो बढ़ाना चाहती है। अब किस तरह से बढ़ाएगी? गवर्नमेंट मार्केट में बॉन्ड इशू करना चाहती है। एक तो limited bond with the high rate of interest, option one. Option दो, ह्यूज नंबर ऑफ बॉन्ड्स, यानी कुछ यहाँ पर उनके जो फाइनेंस से रिलेटेड जो सेनेटरी होते हैं उन्होंने बोला है कि आ, हम लोग जो है वो ट्वेंटी मिलियन बॉन्ड्स जो है वो इशू करने वाले हैं एक मंथली और ईयरली कंजम्पशन के बेस पे, जिसका इंटरेस्ट रेट कम रहेगा। यानी बॉन्ड ज्यादा करो इंटरेस्ट कम रखो, या फिर बॉन्ड कम करो इंटरेस्ट ज्यादा रखो। ये दो ऑप्शन की फिलहाल बात हो रही है। और दोनों तरफ से अगर आप देखे जाते हो तो बॉन्ड काफी ज्यादा प्रेफर्ड किए जाते हैं अगर यूएस या ग्लोबल मार्केट की हम लोग बात करते हैं। इक्विटी मार्केट के कंपैरिजन में बॉन्ड मार्केट बहुत ज्यादा बड़ा है। यहाँ पर गवर्नमेंट ये बॉन्ड इशू करती है और इन पे एक अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको दिया जाता है, और इसकी वजह से most of the time equity से पैसा निकाला जाता है और बॉन्ड्स में डाला जाता है। और बिल्कुल यही चीज आज भी देखने को मिली है। और इस बढ़ती हुई बॉन्ड यील्ड से इन्फ्लेशन रेट भी बढ़ सकता है यूएस में, और डेफिनेटली जब इन्फ्लेशन रेट बढ़ेगा तो डेफिनेटली बहुत सारी चीजें जो है दोस्तों वो इंपैक्ट करेंगी, चाहे फिर वो रॉ मटेरियल की कॉस्ट हो, चाहे फिर वो फाइनल प्रोडक्ट की कॉस्ट हो, हर जगह पे इसका इफेक्ट देखने को मिलेगा। इनडायरेक्टली कंपनी के कंजम्पशन पे, एक्सपेंसेस पे, और साथ ही साथ में कंपनी के प्रॉफिट पे, नेट प्रॉफिट पे, ईपीएस पे, सारी चीजों पे इसका इंपैक्ट जो है वो देखने को मिलेगा, इंक्लूडिंग आपकी सैलरी भी और आपके जो घर के एक्सपेंसेस उनको भी। तो सब मिला के अगर ये इंपैक्ट देखने को मिलता है तो उससे बेटर है क्यों ना हम लोग यहां से पैसे निकालें और बॉन्ड मार्केट में इन्वेस्ट करें, क्योंकि बॉन्ड मार्केट में आपको एक फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट दे आता रहता है और एक अच्छी इन्वेस्टमेंट मानी जाती है ग्लोबल मार्केट में। जितना रिस्क आपको इक्विटी मार्केट में होता है उतना रिस्क आपको बॉन्ड मार्केट में नहीं देखने को मिलता। और यही सबसे बड़ा रीजन बना हुआ इस बात का कि आज ये जो ग्लोबल ट्रिगर हुआ, अब इसका इंपैक्ट इसका इंपैक्ट हम लोग अभी देख पाएंगे मंडे को, कि मंडे को इसमें रिकवरी होगी या ये सेल ऑफ जो है ये कंटिन्यू होगा। मेरी सलाह आपके लिए दोस्तों यही है कि मंडे को भी अगर आपको सेल ऑफ दिखता है या रिकवरी दिख जाती है तो एक दिन कुछ ना करे, बैठे रहे, शांति से देखते रहे, सिर्फ मार्केट को ऑब्जर्व करें कि क्या हो रहा है मार्केट में, किस तरह से बिहेवियर है मार्केट का, किस तरह से बाय एंड सेल है, ऑर्डर्स लग रहे हैं, पूरी तरह से चीजों को समझे, फ्यूचर ऑप्शन सारी चीजों को, और एक दिन बिना ट्रेड किए, बिना इन्वेस्ट किए सिर्फ और सिर्फ मार्केट के ऊपर आप नजर रखें और देखें किस तरह से मार्केट बिहेव कर रहा है। आने वाले समय में मार्केट बहुत ही रिस्की हो सकता है।
क्योंकि फाइनेंशियल ईयर एंड होने वाला है इंडिया का भी, और साथ ही साथ में ये पॉलिसीज जो चेंज होने वाली है, यूएस गवर्नमेंट जो अभी एक्टिव हो चुकी है अपनी पॉलिसीज इंप्लीमेंट करने में, वो पिछली वाली कुछ खारिज करेंगे, नई वाली कुछ इंप्लीमेंट करेंगे, और उसके चलते काफी सारा बदलाव, चढ़ उतार जो होता है वो मार्केट में देखने को मिल सकता है। तो मंडे के लिए कुछ नहीं है दोस्तों, आराम करना है मंडे के दिन, वेट करना है राइट टाइम का, राइट जगह पे एंटर करने का, क्योंकि पैसा उसी से बनता है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा है, ऐसे वीडियोस और भी देखना चाहते हो तो बिल्कुल हमारे चैनल को Subscribe कीजिएगा, साथ ही साथ में नोटिफिकेशन बेल को जरूर क्लिक कीजिएगा। और हाँ दोस्तों, टेलीग्राम चैनल से जुड़ना ना भूलिएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में देकर के रखी हुई है। मिलते हैं बहुत ही जल्दी अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।